नमस्कारम सद्गुरु। पहली बार मैं एक सप्ताह के लिए आश्रम आया हूँ। कभी मैं यहाँ सहज तो कभी मुझे असहज महसूस होता है। कभी लगता है घर चला जाऊँ, कभी लगता है यहीं रहूँ। मैं बहुत कंफ्यूज हो गया हूँ। कृपया मेरा मार्गदर्शन कीजिए कि मैं क्या करूँ।
सभी के साथ यही तो होता है। तो इनका कहना है कि ये दूसरी या तीसरी बार यहाँ आए हैं, ये सच में यहाँ आना चाहते हैं तो ये यहाँ आते हैं, पर जब ये यहाँ आते हैं तो अचानक कभी कभी इनका घर जाने का मन होता है। जब ये वहाँ होते हैं तो बेशक ये यहाँ आना चाहते हैं। तो मैंने कहा कि ये इनकी समस्या नहीं है, ये सदियों पुरानी समस्या है। कोई तीस साल से शादीशुदा है और आठ बच्चे हैं, वो अभी भी सोच रहे हैं, शायद गलती हो गई, शायद मुझे आध्यात्मिक मार्ग पर चलना चाहिए था।
This
ये कोई नई समस्या नहीं है, ये बहुत प्राचीन समस्या है। तो आप जो भी करना चाहते हैं, उससे पहले आपको अपने अंदर आनंद और स्पष्टता लानी चाहिए। उस पल में आप जो फैसला करें, भले ही आप मर जाएँ, आपको उसी पर चलना चाहिए। जब भी आपकी भावनाएँ ऊपर नीचे होती हैं, आपका मन कई चीजें कहता है, वो महत्वपूर्ण नहीं है। आज ये एक बात कहता है और कल दूसरी, सुबह ये, शाम को वो। ये आज एक बात कहता है और कल दूसरी। इसका कोई महत्व नहीं है। मैं आनंद इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आनंदित होने पर आप आदतों से मजबूर नहीं होते। जब आप बहुत खुश और स्पष्ट होते हैं, तब अगर आप तय करें ये करना मेरे लिए समझदारी है, वही करिए। फिर अगर नर्क महसूस हो तो भी फर्क नहीं पड़ता। आप दस साल नर्क से गुजरते हैं तब भी फर्क नहीं पड़ता, आप बस वही करिए, क्योंकि आपकी खुशहाली वही है। जब आप मजबूरी के विभिन्न स्थितियों में होते हैं, तब अगर आप अपनी दिशा चुनते हैं तो आप हमेशा के लिए खो जाते हैं।
It is not about what you're doing.
बात यह नहीं है कि आपका काम क्या है, बस आप उसे बिना रुके करते रहें। रोज अगर आप उत्साहित और निराश होते हैं तो बात नहीं बनेगी। अचल हो जाइए, कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपका काम क्या है। अगर आप कसाई बनना चाहते हैं तो अडिग कसाई बनिए, बात बन जाएगी।
Just not wavering for a moment.
एक पल भी मत डगमगाइए। स्पष्टता और आनंद में आपने जो तय किया, उसी पर अचलता से टिके रहिए। तब आपकी बात ज़रूर बनेगी। हर दिन जब आपके विचार और भावनाएँ यहाँ वहाँ उड़ते हैं, आप अपना मन बदलते रहते हैं, बदलते रहते हैं। आप चक्कर काटते रहेंगे हमेशा के लिए, क्योंकि जो बार बार दिशा बदलते हैं, साफ़ है कि वो कहीं भी पहुँचना नहीं चाहते, है ना? ये धरती ये धरती गोल है तो किसी भी दिशा में जाओ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जब आप दिशा बदले बिना आगे बढ़ते हैं, तब यात्रा कर पाएँगे, है ना? आपकी यात्रा पूरी होगी। अगर आप दिशा बदलते हैं तो आप हमेशा के लिए भटक जाएँगे, हमेशा खोए रहेंगे। तो आप वहाँ रहना चाहते हैं, वहाँ रहिए, कोई समस्या नहीं है। आप यहाँ आना चाहते हैं, यहाँ आइए। हर दिन अपना मन मत बदलिए। सुबह ये और शाम को वो सोचकर आप खुद को और आसपास के लोगों को परेशान करेंगे। जो व्यक्ति लगातार मन बदलता रहता है, वो अपने और आसपास के लोगों के लिए परेशानी है, है ना? अभी आप सोच रहे हैं, कल सुबह मैं योग करूँगा। कल सुबह जब पाँच बजे डोंग होगा, मैं हर रोज सुनता हूँ। पता नहीं आप में से कितने लोग सुनते हैं। जब डोंग बजता है, शायद हमें ढोल बजाना चाहिए।
Then
तब आपका शरीर कहता है, भाड़ में जाए yoga, मैं तो बस।
it keeps changing, its priorities keep changing and changing and changing.
ये बदलता रहता है, इसकी प्राथमिकताएँ लगातार बदलती रहती हैं। जीने का एक और तरीका भी है, जहाँ जीवन की सबसे बड़ी खुशियाँ, जीवन के सबसे बड़े सुख, सबसे सुखद चीज़ें चींटी के समान लगेंगी। इस जीव में यह काबिलियत है।
When it…
शरीर और मन की बात करें तो हमारी क्षमताएँ अलग अलग हैं। कोई भी दो शरीर या दो मन समान क्षमता वाले नहीं होते। पर जब इस प्राणी की बात आती है, तब हर जीव संपूर्ण अस्तित्व को खुद में समा सकता है। वैज्ञानिक कह रहे हैं कि यह लगातार फैल रहा है, इसे कैसे समाएँ? यही इसकी सुंदरता है। वो जो अनंत है, जो शाश्वत है, जो असीम है और जो हमेशा फैलता है, वो इस जीव में समा सकता है। उसे लेकर किन्हीं दो जीवों की क्षमता अलग अलग नहीं है। हर कोई समान रूप से काबिल है। ऐसा नहीं होता क्योंकि आप दिशा बदलते रहते हैं। जहाँ भी आपको थोड़ा आराम मिलता है, आप वहीं टिकने की कोशिश करते हैं।
These… this so-called uh, getting civilized has become a huge detriment for spiritual process.
तथाकथित सभ्य होना आध्यात्मिक प्रक्रिया के लिए काफ़ी नुकसानदायक रहा है। ये ज़रूरी नहीं है, पर मैं ये कहना चाहूँगा, क्योंकि अगर आप खाना बदोश होते, आप जानते हैं खाना बदोश क्या होता है? खाना बदोश मतलब समझदार। तो कौन खाना बदोश नहीं है? जो समझदार नहीं है। जो ना समझ है, वही रुक जाता है। जो समझदार है, वो हमेशा चलता रहता है और कहीं नहीं रुकता। जिस पल हम खाना बदोशी छोड़ देते हैं, हम एक तरह से सुरक्षा के पागलपन में पड़ जाते हैं। चाहे वो शारीरिक हो, मानसिक हो या भावनात्मक हो, आप हमेशा उस स्थान की खोज में रहते हैं जहाँ आप रुक सकें और सो सकें। और जब आप ऐसा स्थान खोज लेते हैं, तब चीज़ें आरामदायक हो जाती हैं और आप में उससे बाहर आकर फिर से यात्रा शुरू करने की हिम्मत नहीं होती। तो अगर आप बस एक पिकनिक चाहते हैं तो ये ठीक है। अगर आप सातवें पर्वत पर चढ़ना चाहते हैं तो कुछ दूरी पर जाकर आपके घुटने चरमराने लगेंगे और आपकी सांस भाप के इंजन जैसी हो जाएगी। पश पुश पुश, पश पुश पश पुश होने लगेगी। तब आप चारों ओर देखेंगे और सुंदर पत्थर, बाँस, आसपास की चीज़ें और घाटी बहुत सुंदर है। फिर एक और कदम उठाने की ज़रूरत क्या है? यह शानदार है, यही है। तब आपका मन कहता है, बस हो गया।
It's… I'm not questioning the beauty of the place.
मैं जगह की सुंदरता पर या वहाँ होने के सुख पर सवाल नहीं उठा रहा। पर फ़िलहाल आप में यह नया तर्क इसलिए आया है क्योंकि आपके फेफड़े भाप का इंजन बन गए हैं और आपके पैर बहुत बुरी तरह चरमरा रहे हैं। तो नया तर्क आया है। क्या आपने देखा है कि हर बार जब आप आराम या परेशानी की अलग अलग अवस्थाओं में होते हैं, तब आप एक नया तर्क विकसित कर लेते हैं? क्या आपने ऐसा होते हुए पाया है? जैसे लोग कहते हैं, हर स्टूडेंट कम्युनिस्ट होता है। शिक्षा पूरी करने के बाद नौकरी पाकर आप समाजवादी बन जाते हैं। जिस पल आपकी शादी होती है, आप पूंजीवादी बन जाते हैं। नई परिस्थितियों के अनुसार आराम या परेशानी के अलग अलग स्तरों के कारण नए स्तर के तर्क आ जाएँगे। अब दुनिया ऐसी हो चुकी है कि माओवादी पूंजीवादी बन गए हैं। हाँ,
That is it.
ऐसा हो गया है। तो ये होता रहता है। इसीलिए स्पष्टता और आनंद के उस पल में आप अपने कल्याण को देख पाते हैं। आपको उस पर टिके रहना चाहिए। कल ये आपको भयानक लग सकता है, पर उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बस आप टिके रहिए, चाहे आपको वो नर्क जैसा लगे। यही खुशहाली है। अगर आप मन बदलते रहेंगे तो कुछ नहीं हो पाएगा।